मनुष्य के रुदय में भय का सामराज्य रहता है सदा कभी संपत्ति के नाश का भय कभी अपमान का भय कभी अपनों से छूट जाने का भय इसलिए भय का होना सबको स्वाभाविक ही लगता है क्या कभी विचार किया है जो स्थिती अथवा वस्तू भय को जन देती है क्या वही से वास्तव में दुखाता है नहीं, ऐसा तो कोई नियम नहीं और सबका अनुभव तो ये बताता है कि भय धारन करने से भविश्य के दुख का निवारण नहीं होता भय केवल आने वाले दुख की कल्पना मात्र ही है वास्तविक्ता से इसका कोई संबंध नहीं है तो क्या ये जानते हुए भी कि भय कुछ और नहीं केवल कल्पना मात्र ही है इससे मुठ्थ होकर निर्भय बन पाना क्या बहुत कठिन है अवस्चे विचार कीजेगा